फ्रेंड, आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास यहाँ पे ये राइस लाइट है और आजकल की जितनी भी राइस लाइट आती है फ्रेंड, उनके अंदर आपने देखा होगा कि इस टाइप की एक छोटी सी डिब्बी लगी होती है। तो कल मैं फ्रेंड इस लाइट को यूज ही कर रहा था तो अचानक से ना इसके अंदर आग लग गई और आग लगने के कारण आप देख सकते हो कि जो इसके ऊपर की बॉडी है डिब्बी की, वो भी हमारी पूरी मेल्ट हो गई है। ये देखिए, मैं आपको दिखाना चाहूंगा, यहाँ से आप देख सकते हो पूरा जो इसके ऊपर का प्लास्टिक है मेल्ट हो गया है। और चलिए मैं आपको अंदर का भी हाल दिखा दूं। तो इस तरीके से देखिए, इसके अंदर पता नहीं कैसे अचानक से आग लग गई और आग लगने के कारण आप देख सकते हो इस डिब्बी का क्या हाल हो गया है। यहाँ पे देखिए, ये पूरी अंदर से काली पड़ चुकी है और इसके अंदर ये जो छोटा सा हमारा सर्किट लगा होता है वो भी पूरे तरीके से जल गया है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और वायर भी हमारी यहाँ पे पूरी तरीके से जल गई है। फ्रेंड, जब भी आपके साथ में ऐसी कोई प्रॉब्लम हो जाए, कभी आपका सर्किट जल जाए या फिर खराब हो जाए, तो इसमें आपको परेशान नहीं होना फ्रेंड, क्योंकि ये जो चीज़ होती है ना, ये जो आपको चार लेग की आईसी दिखाई दे रही है, ये कोई बड़ी चीज़ नहीं होती, ये हमारी एक ब्रिज रेक्टिफायर आईसी होती है। ये जो आपको दिखाई दे रही है, ये हमारी ब्रिज रेक्टिफायर आईसी होती है और सिंपली इसके अंदर बस ऐसे लाइट के हमारे कनेक्शन किए होते हैं और कुछ भी इसके अंदर नहीं होता। तो ऐसे में फ्रेंड, अगर ये आईसी आपकी खराब हो जाए, जल जाए, टूट जाए, गुम हो जाए, कुछ भी हो जाए, तो आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं आपको बिल्कुल आसान सा तरीका बता रहा हूँ। इसके लिए फ्रेंड आपको अपने पुराने मोबाइल का चार्जर लेना पड़ेगा। जैसे कि मेरे पास ये पुराने मोबाइल का चार्जर है, हम क्या करेंगे, इसका जो चार्जर है ना, इसके सर्किट को खोल के निकालेंगे। देखिए इस तरीके से हमें चार्जर को खोल लेना है और चार्जर को खोलने के बाद देखिए फ्रेंड, यहाँ पे ये मेरा खराब चार्जर है, ठीक है, इसकी जो वायर है चूहे ने काट दी है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है फ्रेंड, इसके अंदर ये जो हमारी ब्रिज रेक्टिफायर आईसी है ये जल के खराब हो चुकी है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से ये जो हमारे पास सर्किट है ना, इसके अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे, ये सभी पुराने चार्जर के अंदर आपको मिल जाएगा। इस टाइप के आपको छोटे छोटे यहाँ पे डायोड दिखाई दे रहे होंगे। तो हमें क्या करना है फ्रेंड, इसके अंदर जो चार डायोड लगे हैं, इस डायोड को हमें निकालना है और इस डायोड की मदद से हम एक ब्रिज रेक्टिफायर आईसी तैयार करेंगे और फिर से इस लाइट के अंदर कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पे देखिए किस तरीके से निकालेंगे, इसको निकालना बिल्कुल आसान है। आप किसी भी सोल्डर आयरन की मदद से इसको निकाल सकते हो। इस तरीके से आपको पकड़ना है और पकड़ने के बाद आयरन की मदद से इसको निकालना है। तो मैं क्या करता हूँ फ्रेंड, फटाफट सभी डायोड को निकाल लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से हमें एक ब्रिज रेक्टिफायर बनाना होता है। देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से मैंने सर्किट से चारों डायोड को निकाल लिया है। अब हमें इन्हीं चारों डायोड का यूज करके एक ब्रिज रेक्टिफायर बनाना है। तो ब्रिज रेक्टिफायर बनाने के लिए देखिए पहले हम सभी डायोड को इस तरीके से सीधा कर लेंगे। इस तरीके से सभी लेग को हमें सीधा करना है, ये देखिए है। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने चारों डायोड की लेग को सीधा कर लिया है। अब ये जो डायोड होते हैं ना फ्रेंड, इनके अंदर हमारा प्लस माइनस होता है। तो पहले इस चीज को आप समझ लो, डायोड के अंदर प्लस माइनस कौन सा होता है। तो देखिए फ्रेंड, जब आप डायोड को देखोगे तो सभी डायोड के अंदर आपको एक साइड तो सिल्वर पट्टी दिखाई दे रही होगी और एक साइड आपको ब्लैक साइड दिखाई दे रहा है। ये देखिए, ये हमारा आगे वाला ब्लैक साइड है और ये सिल्वर साइड है। तो ये जो सिल्वर वाली साइड होता है फ्रेंड, ये हमारा माइनस की होती है और ये जो ब्लैक वाली साइड की होती है ये प्लस की होती है। लेकिन जब हम चारों डायोड को जोड़ के एक साथ ब्रिज रेक्टिफायर बनाते हैं तो उस केस में क्या होता है, हमारा प्लस माइनस उल्टा हो जाता है, यानी सिल्वर वाली साइड फिर वो हमारा प्लस हो जाएगा और ब्लैक वाली साइड हमारा माइनस हो जाएगा। लेकिन अगर आप सिंगल डायोड की बात करोगे तो इसके अंदर सिल्वर वाली साइड हमारा माइनस होता है और ब्लैक वाली साइड हमारा प्लस का होता है। अब काफी सारे लोग बोलेंगे सर आप गलत बता रहे हो, तो भाई मैं गलत नहीं बता रहा। अगर आपको लग रहा है कि मैं गलत बता रहा हूं तो गूगल पे जाके इसके डायोड के बारे में आप पता लगा सकते हो कि डायोड के अंदर प्लस माइनस कौन सा होता है, तो आपको अच्छे से पता चल जाएगा। अब ये चीज आपने समझ ली। अब चलिए इसका हम ब्रिज रेक्टिफायर बनाते हैं। तो ब्रिज रेक्टिफायर बनाने के लिए देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हमें दो डायोड को लेना है। आप कोई भी दो डायोड ले सकते हो और दो डायोड को हमें क्या करना है, ये देखिए यहाँ पे हम इसको सिल्वर साइड से इस तरीके से मोड़ेंगे। देखिए ये दो सिल्वर साइड है, इस साइड से हम इनकी लेग को इस तरीके से मोड़ देंगे। ये देखिए यहाँ पे मैंने इस तरीके से दोनों डायोड की सिल्वर वाली साइड से लेग को मोड़ा है, यहाँ पे आपको साफ साफ दिखाई दे रहा होगा। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, बाकी के जो दो डायोड हमारे पास बचे हैं इसको हमें क्या करना है, ब्लैक साइड से जोड़ना है। तो इसकी जो लेग है ये काफी छोटी है, तो हम क्या करेंगे फ्रेंड, यहाँ पे ये मोड़ तो सकते नहीं, तो इसको हम क्या करेंगे ब्लैक वाली साइड से यहाँ पे इसको सोल्डरिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, फटाफट सोल्डरिंग कर लेता हूँ। देखिए फ्रेंड, सोल्डर आयरन की मदद से मैंने दोनों डायोड को इस तरीके से जोड़ लिया है। तो इसके अंदर देखिए मैंने ब्लैक वाली साइड से जोड़ा है और ये जो दूसरा डायोड है इसको हमने सिल्वर वाली साइड से जोड़ा था। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हमारे पास इस साइड इसके अंदर भी दो लेग बच गई और इसके अंदर भी दो लेग बच गई है। तो इसके अंदर ये आपकी मर्जी है, जो आप इस साइड से डायोड को जोड़ो, ठीक है, या फिर इस साइड से जोड़ो, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे देखिए इसकी लेग अब छोटी है तो यहाँ पे हमें सोल्डिंग करनी पड़ेगी। तो हम क्या करते हैं, इसको इस तरीके से यहाँ पे सोल्डिंग कर देते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट इसको सोल्डिंग आयरन से जोड़ लेता हूँ। फ्रेंड यहाँ पे चारों डायोड को कुछ इस तरीके से मैंने जोड़ लिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, ये जो हमारी एक्स्ट्रा लेग है इसको हम इस तरीके से काट देंगे, क्योंकि इसका अभी फिलहाल कोई काम नहीं है। तो इस तरीके से हम एक्स्ट्रा लेग को यहाँ पे काट देंगे। तो यहाँ पे ये बिल्कुल छोटा सा हमारा ये ब्रिज रेक्टिफायर बनके तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का ये ब्रिज रेक्टिफायर है। देखिए फ्रेंड, इस ब्रिज रेक्टिफायर का काम क्या होता है कि ये क्या करता है, एसी वोल्टेज को डीसी में कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, एक साइड तो हमें एसी की वायर जोड़नी है और एक साइड हमें लाइट की वायर जोड़नी है, लेकिन किस साइड जोड़नी है ये भी आप देख लो। तो इस ब्रिज रेक्टिफायर को अगर आप ध्यान से देखोगे फ्रेंड, तो इसके अंदर देखिए एक साइड तो आपको डायोड का सिल्वर पट्टी यहाँ पे दिखाई दे रही है और दूसरी साइड हमारे दूसरे डायोड का ब्लैक साइड यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो एक साइड तो ये हमारी बन गई, यहाँ पे हमें एक एसी वाली वायर को जोड़ना है और इसी तरीके से यहाँ पे भी देख सकते हो एक साइड डायोड की सिल्वर पट्टी है और एक साइड दूसरे डायोड का हमारा ब्लैक साइड है। तो यहाँ पे हम एसी वाली वायर को जोड़ेंगे और यहाँ पे देखिए दो पॉइंट बच गए। तो एक साइड देखिए यहाँ पे दोनों डायोड की सिल्वर पट्टी जुड़ रही है, तो यहाँ पे हमारी अब क्या सप्लाई मिलेगी, यहाँ पे मिलेगी हमें प्लस सप्लाई, और यहाँ पे दोनों डायोड की ब्लैक साइड मिल रही है तो यहाँ पे मिलेगी हमें माइनस सप्लाई। देखिए जब मैंने आपको सिंगल डायोड का बताया था तो उसके अंदर ये सिल्वर वाली साइड हमारी माइनस का पॉइंट था और ब्लैक वाली साइड हमारा प्लस का था, लेकिन हमने यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर बना दिया चार डायोड को जोड़ के, तो यहाँ पे उल्टा हो गया, सिल्वर वाली साइड अब वो हमारा प्लस होगा और ये ब्लैक वाली साइड हमारा माइनस का हो गया। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे दोनों पॉइंट पे एसी वाली वायर को जोड़ेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट एसी सप्लाई की वायर को जोड़ लेता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से मैंने एसी सप्लाई वाली वायर को ब्रिज रेक्टिफायर के अंदर जोड़ा है। और इस चीज को आप ध्यान से देख लो फ्रेंड, क्योंकि अगर आपने यहाँ पे गलती कर दी वायर को जोड़ने में तो आपकी पूरी लाइट खराब हो सकती है। फिर आप मुझे कमेंट करके बोलोगे सर आपकी वजह से मेरी लाइट खराब होगी। तो यहाँ पे आप देख लो फ्रेंड कि एक डायोड का देखिए हमारी सिल्वर पट्टी इस साइड में है और दूसरे डायोड की हमारी ब्लैक साइड यहाँ पे है। इसके अंदर भी देखिए एक डायोड की सिल्वर पट्टी यहाँ पे है, दूसरे डायोड का ब्लैक साइड यहाँ पे है। तो यहाँ पे तो हमें एसी सप्लाई की वायर जोड़नी है और इस तरीके से देखिए यहाँ पे मैंने ये प्लग को लगाया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, ये जो पॉइंट हमारे पास दो बचते हैं, तो मैंने आपको बता दिया कि सिल्वर वाली साइड में हमें प्लस सप्लाई मिलेगी और ब्लैक वाली साइड में हमें माइनस की सप्लाई मिलेगी। तो यहाँ पे हमें अपनी लाइट की वायर को जोड़ना है। अब इस लाइट के अंदर भी आग लग गई थी, तो मुझे कोई आइडिया नहीं है कि ये लाइट चल भी रही है कि नहीं चल रही। बाकी चलो इसके अंदर हम कनेक्शन करके देखेंगे। तो हमें क्या करना है फ्रेंड, यहाँ तक तो वायर पूरी जल गई है, तो हम इस तरीके से यहाँ से वायर को काट देंगे। इस तरीके से मैंने वायर को काट के इसको अलग कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड, हमें क्या करना है, इसके अंदर आपको क्या देखना है कि जिस वायर के अंदर आपकी एलईडी लगी है उसको अलग करना है और जिस वायर के अंदर एलईडी नहीं लगी उसको अलग करना है। तो यहाँ पे ये जो मेरे पास लाइट है फ्रेंड, इसके अंदर एक ही वायर के अंदर एलईडी लगी है, बाकी जो दो वायर है इसके अंदर कोई भी एलईडी नहीं लगी हुई। तो दो वायर है, इसको हम क्या करेंगे, छील के एक साथ जोड़ लेंगे और ये जो हमारी एक वायर बची है इसको छील के अलग कर लेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट वायर को छील लेता हूँ। यहाँ पे मैंने वायर को छील लिया और वायर को छीलने के बाद इस तरीके से मैंने दोनों वायर को एक साथ में जोड़ दिया, क्योंकि इसके अंदर हमारी एक भी एलईडी नहीं लगी और एक वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है। तो ये चीज भी आपको कंफर्म करना जरूरी है। सभी लाइटों के अलग अलग हिसाब होता है, कुछ लाइटों के अंदर दो वायर के अंदर एलईडी लगी होती है, एक वायर हमारी खाली होती है, लेकिन मेरी वाली के अंदर एक ही वायर के अंदर एलईडी लगी है और दो वायर हमारी खाली है। तो ये आप अपनी लाइट के हिसाब से चेक कर लेना, कहीं आपने उल्टा कर दिया तो भाई तब भी ये हमारी लड़ी जल के खराब हो जाएगी। ये चीज आपके लिए बहुत ही जरूरी है समझना। तो यहाँ पे ये हमने कर लिया। अब इसके अंदर हमें क्या करना है, जैसे कि इसके अंदर हमें पता है कि इस साइड में हमें प्लस मिल रहा है, इस साइड माइनस मिल रहा है। तो जिस वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी है उसको हमें प्लस वाली साइड में जोड़ना है। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया है कि सिल्वर वाली साइड में हमें प्लस मिलेगी, तो यहाँ पे हम प्लस वाली वायर को जोड़ेंगे और इस साइड में हमें माइनस मिलेगी, तो यहाँ पे हम माइनस वाली वायर को जोड़ेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट यहाँ पे वायर को जोड़ लेता हूँ। यहाँ पे मैंने इस लाइट के भी कनेक्शन कर लिए हैं इस ब्रिज रेक्टिफायर के अंदर। तो चलिए फ्रेंड, अब हम अपनी लाइट को जला के देखते हैं कि भाई ये लाइट अब काम करेगी कि नहीं करेगी, क्योंकि हमने अलग से एक ब्रिज रेक्टिफायर बनाया है। तो यहाँ पे इस तरीके से देखिए, ये मेरा एक्सटेंशन बोर्ड है, इसके अंदर मैं लगा रहा हूँ इसको। तो इस तरीके से देखिए, जैसे मैंने इसको लगाया तो आप देख सकते हो कि सारी लाइट हमारे बिल्कुल बढ़िया तरीके से फुल रोशनी में काम कर रही है। यहाँ पे देखिए, मैं अपने ऊपर वाली लाइट को बंद करके आपको दिखाना चाहूंगा। आपकी लाइट को बंद करने के बाद कुछ इस तरीके से हमारी ये राइस लाइट काम कर रही है, इसके अंदर अब कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से फ्रेंड, मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास इस टाइप की कोई भी राइस लाइट है जिसके अंदर इस टाइप की छोटी सी डिब्बी लगी हुई है और वो डिब्बी जल गई है, ख़राब हो गई है, उस डिब्बी के अंदर लगी आईसी ख़राब हो गई है। तो इस तरीके से फ्रेंड आप किसी भी पुराने Mobile charger के अंदर से डायोड को निकाल के इस टाइप का ब्रिज रेक्टिफायर सर्किट बना सकते हो और अपनी राइस लाइट के अंदर दोबारा से लगा के उसे यूज कर सकते हो। अगर आपके पास कोई पुराना चार्जर नहीं है तो वो भी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है फ्रेंड। आप मार्केट जाके I N चार हज़ार सात नंबर की चार डायोड ला सकते हो और इस टाइप का ब्रिज रेक्टिफायर बना के भी अपनी लाइट को दोबारा से यूज कर सकते हो। अब इसके अंदर हम दोबारा से सर्किट को डाल देंगे। ये छोटा सा हमने बिल्कुल सर्किट बनाया और ये इसके अंदर बड़े आराम से आ भी जाएगा। तो इसी डिब्बी के अंदर हमारा काम भी चल जाएगा फ्रेंड, हमें और कुछ करने की जरूरत भी नहीं है। तो यहाँ पे ये हमने सर्किट दोबारा बना लिया और बिल्कुल बढ़िया तरीके से ये लाइट हमारी काम कर रही है। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।